चलिए बच्चों गुड मॉर्निंग। आज जो हम पढ़ेंगे वो है Computer की भाषा क्या होती है और उसके कितने प्रकार होते हैं। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी इसे समझिएगा। मान लीजिए हमारे यहाँ पे अगर मैं यूनाइटेड नेशन की बात करूं, आपने सुना होगा एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंतर्गत एक सौ तिरानवे देश आते हैं, 193 कंट्रीज। जो एक सौ तिरानवे देश आते हैं उन सभी की भाषाएं अलग-अलग हैं। तो उसी तरीके से आपने देखा होगा कि अंग्रेजी, जो अंग्रेज होते हैं उनके लिए जो कीबोर्ड होता है वो अंग्रेजी में होता है। अगर चाइनीज आदमी होगा, जो चीनी होगा, उसके लिए चाइनीज भाषा यूज करते हैं वो लोग Computer में भी। सिमिलरली जापानीज जापानीज भाषा यूज करते हैं, अरब के लोग अरबी भाषा यूज करते हैं। आप देखना, क्योंकि आपको पता कैसे चलेगा, आप फॉन्ट देखोगे ना Computer के तो उन फॉन्ट में सब आता है। और सिमिलरली देखो, मैं हिंदी में देख रहा हूं तो सब हिंदी में दिख रहा है यहाँ पे। तो इसका मतलब ये है कि जो Computer है वो सभी भाषा को समझता है, ठीक है। मगर मैं आपको बता दूं, Computer सभी भाषा को नहीं समझता, बल्कि वो सिर्फ इसी भाषा को समझता है, जीरो और वन। यानी कि मैं कोई सी भी भाषा लिख दूं, अगर मैं हिंदी लिख रहा हूं तो हिंदी की भाषा अलग है, इंग्लिश लिख रहा हूं इंग्लिश भाषा अलग है, अरबी लिख रहा हूं अरब की वो भाषा अलग है, एंड सो ऑन। यानी कि अब मैं जो आपको बताने वाला हूं वो ये बताऊंगा कि इस लैंग्वेज को वो किस तरीके से मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। मशीन लैंग्वेज मतलब क्या होती है, सभी बच्चे ध्यान रखना, मशीन लैंग्वेज मतलब होती है बाइनरी। अब देखो ये बाइनरी, ठीक है, बाइनरी का मतलब क्या होता है, यहां पे जो बाई लिखा है ना बेटा, बाई, ये बाई मतलब होता है दो, इसका मतलब होता है दो। अब ये दो क्या होता है, दो होता है ये जीरो और वन, ऐसी संख्याएं जिसमें सिर्फ दो ही वैल्यूज हों या दो ही संख्याएं हों, जीरो और वन, पूरी की पूरी भाषा, ठीक है। ये सारी की सारी भाषाएं इस बाइनरी में कन्वर्ट होती हैं Computer के अंदर ही अंदर, ये ध्यान रखना, Computer के अंदर ही बाइनरी भाषा में कन्वर्ट होती हैं और Computer उसको समझता है। यानी कि अब देखो कैसे होगा काम, मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेके आपको समझाता हूं। ये मैं पेंट लेता हूं और यहां पर आप देखिएगा, यहां पे किस तरह से काम होगा देखना आप। जैसे मैंने लिखा आ, Hindi, H I N D I. अब क्या होगा बच्चों, Computer के अंदर H I N D I इन सभी अक्षरों के एक अलग ही कोड दे रखे हैं, उसे बोलते हैं, आप लोग ध्यान रखना, उसे बोलते हैं आस्की कोड। आस्की कोड ये परीक्षा में आएगा, ध्यान रखना। आस्की कोड क्या होता है, American standard code for information interchange, ये आई है, ठीक है।
अब क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी डेफिनेशन या इसकी फुल फॉर्म जो है मैंने बोल दी है, आप लोग लिख लेना। American standard code for information interchange. ये बच्चों ऐसी एक संस्था है, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है, वर्ल्ड में कहीं पर भी अगर कोई इनोवेशन होता है, कोई रिसर्च होती है कंप्यूटर से रिलेटेड, तो ये क्या करता है, उसको एक स्टैंडर्ड प्रोवाइड कर देता है। स्टैंडर्ड मतलब पूरी दुनिया में उसको मान लिया जाएगा। कैसे? अब जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो, मैंने इंग्लिश में लिखा है Hindi, H I N D I, तो इसका मतलब ये है कि जो एच की वैल्यू है वो कुछ अलग है, आई की अलग है। लेट से मैंने लिखा 25, लेट से मुझे पता नहीं है मगर मैं लिख रहा हूं, ये मैं क्लास में पिछली क्लास में पढ़ता चुका हूं। अगर आपको पता हो, ए से लेके कैपिटल ए से लेके कैपिटल जेड, इसकी वैल्यू शुरू होती है 65 से लेके 92 तक। जिन बच्चों ने मेरी क्लास ली उनको पता है, ठीक है। सिमिलरली स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक इसकी वैल्यू शुरू होती है 97 से और 122 आई गेस, ठीक है। इनकी ये वैल्यू है। अब आप देख पा रहे होंगे ये जो वैल्यूज आपको दिख रही हैं ये इंटीजर वैल्यू है। अब इंटीजर वैल्यू क्या होती है बच्चों, समझना। ऐसी संख्याएँ जहाँ पे दशमलव नहीं आए, यानी जिसमें डेसिमल संख्या न आए, उसे इंटीजर वैल्यू कहते हैं। ये हम बचपन में छठी सातवीं में पढ़ा था, कोई बात नहीं, नहीं पढ़ा हो तो। तो ये जो आप 25 देख रहे हो ना बच्चों, कंप्यूटर क्या करता है, इसको अंदर ही अंदर कन्वर्ट कर देता है। किसमें कन्वर्ट करता है? बाइनरी में, ठीक है। और बाइनरी में मैंने ट्रिक सबको सिखा रखी है, वन टू, टू का डबल फोर, फोर का डबल एट, एट का डबल सिक्सटीन, आई गेस बहुत है। अब हमें इस 25 को बाइनरी में कन्वर्ट करना है, तो 16 तो ये आ गया, 8 आ गया, 16 और 8 होते हैं 24 और ये 1। अब आप देख पा रहे होगे मैंने बाइनरी फटाफट बना दिया यहाँ पे। इसका मतलब इस बाइनरी की वैल्यू सिर्फ एच की संख्या, उसकी वैल्यू है one one zero zero one, ये इसकी सिर्फ एच की वैल्यू है। ऐसे आई की निकलेगी, ऐसे एन की निकलेगी, ऐसे डी की निकलेगी और ऐसे आई की निकलेगी, और इन सब की वैल्यू ऐसे बन जाएगी बहुत बड़ी, जिसमें सिर्फ जीरो वन जीरो वन ही होगा। दैट मीन्स कंप्यूटर की जो भाषा है वो ये वाली भाषा है, कंप्यूटर इसको समझता है। जैसे अगर आप हाई भी बोलोगे ना, व्हाट्सएप का हाई बोलते हो, तो वो एच को कन्वर्ट करता है, फिर आई को कन्वर्ट करता है, हाथ तो हाथ मिली सेकेंड्स के अंदर हाथ तो हाथ कन्वर्ट करके वो उसकी बाइनरी वैल्यू बनाता है। और जो सामने वाला बंदा है, जैसे मान लो किसी दिनेश ने किसी रो, रोहित को भेजा, तो दिनेश ने जैसे उसको भेजा ना, तुरंत उसके पास भी वहां पे हाई लिखा जाएगा, यानी कि वो वापस इस बाइनरी संख्या को चेंज कर देगा, ठीक है। ये हम बाइनरी जब हम देखेंगे नंबर सिस्टम तब हम इसको आगे समझ पाएंगे। चलिए कोई बात नहीं, वापस कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर लैंग्वेज में आते हैं। कंप्यूटर लैंग्वेज बच्चों ऐसी लैंग्वेज होती है जहां पे कंप्यूटर बेसिक बेसिक लैंग्वेज को समझ पाए। बेसिक लैंग्वेज मतलब आप अंग्रेजी लिखिए, चाइनीज लिखिए, जापानीज लिखिए, अरबी भाषा, उर्दू, आप जो भी लिखेंगे ना, उन सब भाषा को वो कन्वर्ट कर लेता है बाइनरी संख्या में। बाइनरी संख्या मैंने अभी अभी बताई आपको, जिसके अंदर जीरो और वन आता है। अब प्रश्न ये आता है कितने प्रकार की लैंग्वेजेस होती हैं, तो हमें ये चीज समझना है कंप्यूटर के अंदर मुख्यतः तीन प्रकार की लैंग्वेज होती हैं, ये आपको ध्यान रखना है मुख्यतः, ठीक है। तो सबसे पहली जो लैंग्वेज है वो है आपकी लो लेवल लैंग्वेज। आपको ध्यान रखना है, लो लेवल लैंग्वेज, सबसे निम्न स्तरीय भाषा। अब इसको निम्न स्तरीय मतलब ये मत समझिएगा गाली है ये, ठीक है? बहुत से बच्चे समझने लग जाएँगे गाली है सर इसलिए निम्न स्तरीय बोला जा रहा है। ना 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 ना, निम्न स्तरीय मतलब ये है कि कंप्यूटर इसको सबसे आसानी से समझ पाता है, ठीक है? अब इसके अंदर भी दो प्रकार की लैंग्वेजेस होती हैं, दो प्रकार की होती है, एक तो मशीन लैंग्वेज जो मैंने अभी अभी आपको बताई, और एक होती है असेंबली लैंग्वेज, ठीक है? यानी कि क्या होता है, अगर मान लीजिए आपके कंप्यूटर में कोई प्रिंटर मैंने कनेक्ट कर दिया हो, तो जो प्रिंटर को आप कमांड देते हो, कमांड मतलब इंस्ट्रक्शन, आप अपने कीबोर्ड में से कंट्रोल बटन और पी बटन को दबाते हो तो प्रिंटर को तुरंत समझ में आ जाता है कि मुझे बुलाया जा रहा है। बुलाया जा रहा है का मतलब यह है कि मुझसे कुछ प्रिंट निकलवाया जाएगा, मुझे कुछ ऑर्डर दिया जाएगा। जैसे अपन होटल में जाते हैं तो हम वेटर को देते हैं ना ऑर्डर, ऐसे ही हम प्रिंटर को ऑर्डर दे रहे हैं, और क्या दे रहे हैं, प्रिंट निकाल भैया, तो वो प्रिंट निकाल देगा। तो ये कैसे हो रहा है, ये अंदर ही अंदर मशीन लैंग्वेज में हो रहा है, वो उसको ट्रांसलेट कर रहा है। ट्रांसलेट करना मतलब उसको रूपांतरित कर रहा है। अब इसको समझते हैं कैसे होगा। देखिए, मान लीजिए आप में से कोई एक बंदा चाइना चला गया। अब चाइना की खास बात है, चाइना तो वैसे दुश्मन हो गया हमारा, चलो जापानीज ले लेते हैं, चलो जापान में चला गया, जापानीज हमारे दोस्त हैं। अब आप लोग जैसे ही वहां पे गए तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है, जापानी लोगों को हिंदी नहीं आती ना अंग्रेजी आती है, वो अपनी भाषा को सबसे ज्यादा महत्व देते हैं। सिमिलरली हम जो काले अंग्रेज, हम लोग काले अंग्रेज क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हम अभी भी अंग्रेजी बोल रहे हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, या तो हम अंग्रेजी आती है या हिंदी आती है, हमें जापानीज आती नहीं है। तो एक चीज बताइए, जब आप जापान में जा रहे हो तो आपको किस चीज की जरूरत पड़ेगी? आपको जरूरत पड़ेगी बच्चों इसकी, एक ट्रांसलेटर की। किसकी जरूरत पड़ेगी? ट्रांसलेटर की, एक ट्रांसलेटर की जरूरत पड़ेगी। ये ट्रांसलेटर कौन होता है? जिसको हिंदी भी आती हो या फिर अंग्रेजी आती हो और साथ ही साथ उसे जापानीज भी आती हो, ठीक है। यानी कि वो क्या करेगा, मान लो आप किसी कंपनी में इंटरव्यू देने गए जापान में, तो वो क्या करेगा ट्रांसलेटर, आप जो भी बोलोगे हिंदी या अंग्रेजी में उसको कन्वर्ट करके उस बॉस को बोलेगा जिसको सिर्फ जापानीज आती है कि ये, ये चिंग चैंग चो चिंग चैंग चो करके बोलेगा वो, तो वो जापानीज बॉस समझ जाएगा। फिर जापानीज बॉस भी कुछ बोलेगा तो उसको भी कन्वर्ट करके बोलेगा। तो ये इस तरीके से काम होता है। सिमिलरली कंप्यूटर के अंदर भी अंदर ही अंदर एक ट्रांसलेटर होता है। अभी देखो ये सारी बात भाषा हिंदी और इंग्लिश में लिखी है तो मुझे आराम से समझ में आ रहा है। अगर मैं इसका असली रूप देखूं, असली रूप मतलब मशीन लैंग्वेज जिसमें zero one zero one zero one हो, उसे बच्चों कोई भी समझ नहीं पाएगा, वो बहुत टफ होती है, ठीक है। इसलिए उसे कन्वर्ट किया जाता है ट्रांसलेटर के द्वारा, जो आप देख पा रहे हो। तो इसे बोलते हैं मशीन लैंग्वेज। ऐसी लैंग्वेज जो कंप्यूटर बहुत आसानी से समझ जाए। ये क्यों समझ पाता है? क्योंकि वो बाइनरी फॉर्म में होती है, इसलिए उसे मशीन लैंग्वेज बोलते हैं। Similarly assembly language, assembly language कौन सी लैंग्वेज होती है? असेंबली लैंग्वेज वो लैंग्वेज होती है जिसके अंदर हम शॉर्टकट यूज़ करते हैं, जिसे बोलते हैं हम लोग निमोनिक्स। मैं देखो फुल फॉर्म लिख रहा हूँ, निमोनिक्स। ये ध्यान रखना, निमोनिक्स मतलब होता है शॉर्टकट, शॉर्ट फॉर्म, इसको बोलते हैं निमोनिक्स। इसमें एम साइलेंट होता है, ठीक है। अब इसकी फुल फॉर्म आपको मैंने बताई दी है, मतलब ये क्या करेगा इसको भी दिखाता हूँ। असेंबली लैंग्वेज, यानी कि मान लो आपको कंप्यूटर में एडिशन करना है तो आप सिर्फ़ ऐड लिख दो, इतना एडिशन लिखने से अच्छा है आप ऐड लिख दो। सब्ट्रैक्शन लिखना है तो सब लिख दो, ठीक है। नवंबर पूरा लिखना उसके अगेन नौ लिख दो। अगर मल्टीप्लाई लिखना है तो आप मल्ट लिख दो। यानी कंप्यूटर ये समझ जाएगा कि ये क्या भाषा है। मगर मैं तुम्हें बता दूँ एक चीज, ये जो असेंबली भाषा है ना बेटा, ये सबसे ज्यादा कहाँ यूज होती है, जिनको नहीं पता मैं बता दूँ, ये यूज होती है प्रोसेसर में, माइक्रो प्रोसेसर जिसे आप कहते हो ना, माइक्रो प्रोसेसर जो आजकल चल रहा है I three I four processor, micro processor में ये लैंग्वेज यूज होती है, ठीक है, सबसे ज्यादा। यानी कि जितने इलेक्ट्रॉनिक्स के बंदे होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर जो होते हैं, उनको ये लैंग्वेज सिखाई जाती है, ठीक है। और इसके अंदर क्या होता है कि हम लोग सीपीयू जिसे आप बोलते हो, सीपीयू यानी कि माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर के अंदर यही ब्रेन कहलाता है। This is the brain of computer, यानी कि कंप्यूटर का दिमाग माइक्रो प्रोसेसर को ही कहा जाता है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और माइक्रो प्रोसेसर कौन सी भाषा समझता है? माइक्रो प्रोसेसर असेंबली लैंग्वेज समझता है या असेंबली भाषा कहलाता है। अब बहुत से बच्चे गवर्नमेंट की तैयारी कर रहे होंगे तो उन्होंने नाम सुना होगा असेंबली, लेजिस्लेटिव असेंबली सुना है ना। तो ये असेंबली मतलब होता क्या है समझो। असेंबली मतलब होता है सबको इकट्ठा करना। जैसे कहते हैं आप कंप्यूटर खरीदने जाते हो तो कंप्यूटर की दुकान वाला कहता है कि सर आपको असेंबल करना है कंप्यूटर या एक ही कंपनी के सारे लोग हैं, सारे ब्रांड। तो अब जिन बच्चों को नहीं पता असेंबली मतलब वो समझो। मान लीजिए आपको एक कंप्यूटर लेना है, आपका बजट है अट्ठारह हजार रुपए। अब असेंबली मतलब क्या होता है, आपने डेल का तो ले लिया मॉनिटर, आपने लॉजिटेक का ले लिया माउस, आपने कीबोर्ड भी लॉजिटेक का ले लिया, आपने प्रिंटर एचपी का ले लिया, तो हर अलग-अलग कंपनी को आपने ले लिया और उसको आपने क्या कर दिया, जोड़ दिया, उसे कहते हैं असेंबली। तो सिमिलरली यहाँ पे भी असेंबली लिखी है, इसका मतलब आप क्या कर रहे हैं, आप इन शॉर्टकट तरीकों को अपने समझने के लिए या अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज कर रहे हैं, और सब अलग-अलग हैं, इसलिए इसे बोलते हैं असेंबली लैंग्वेज, जो ये डायरेक्ट कन्वर्ट कर देता है माइक्रो प्रोसेसर के लिए, ठीक है। ये हो गया असेंबली लैंग्वेज। और दूसरी और जो आखिरी होती है उसे बोलते हैं high level language. High level language क्या होती है, जो यूजर, यूजर मतलब आप लोग, जो कंप्यूटर में बैठा हुआ होता है ना बेटा, जो भी, इवन आप मोबाइल यूज करते हो तो हर इंसान यूजर कहलाता है। जो कंप्यूटर के सामने बैठ गया, जो भी बच्चा हो, कुत्ता हो, बिल्ली हो, जो भी कंप्यूटर के सामने बैठा हो सब यूजर कहलाता है। यूजर मतलब जो यूज करे, जैसे कि जो टीचर होता है वो टीच करता है, पढ़ाता है, इसलिए टीचर कहलाता है। लेक्चर जो देता है वो लेक्चरर कहलाता है, ठीक है।
सिमिलरली जो यूज़ करता है उसे यूज़र बोलते हैं। अब ये कौन कौन सी लैंग्वेज होती है? ये ऐसी लैंग्वेजेस होती हैं जिसके अंदर इंसान जो भाषा बोलता है उसी भाषा को वो यूज़ करता है। यानी कि अगर मुझे कुछ लिखना है, लेट से मुझे कोई चीज़ प्रिंट करनी है, तो मैं यहां लिखूँगा print F hello agree students. अब देखो मैंने साफ साफ लिखा है, अगर मुझे कोडिंग करनी है, ये सी लैंग्वेज में लिखा है मैंने, तो आपको साफ पता चल रहा है प्रिंट एफ, इसका मतलब सर कुछ प्रिंट कराएँगे। क्या प्रिंट करा रहे हैं? Hello agri students, hello agri students को प्रिंट करा रहे हैं। तो अभी साफ साफ हमें इससे पता चल रहा है कि यहाँ पे सर ने कुछ ऐसी चीज प्रिंट कराई है कंप्यूटर के अंदर जो तुम्हें आसानी से समझ में आ जाएगी। क्यों? क्योंकि हाई लेवल लैंग्वेज है। हाई लेवल लैंग्वेज वो लैंग्वेज होती है जो यूजर, यूजर मतलब हम और आप लोग दैनिक जीवन में बोलना, बोलना पसंद करते हैं। अगर अंग्रेजी है तो अंग्रेजी, हिंदी है तो हिंदी, या जापानीज है तो जापानीज, ठीक है। तो ये वो लैंग्वेज होती हैं जो लैंग्वेज के बारे में मैं आपको बताना चाह रहा था कितने प्रकार। देखिए इसके एडवांटेज या लाभ क्या है। चतुर्थ पीढ़ी की जो भाषा होती है वो सरल होती है, इसमें सॉफ्टवेयर का विकास करना आसान होता है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी जितने सॉफ्टवेयर हैं वो आज चतुर्थ पीढ़ी के ही बने हुए हैं। दूसरा, चतुर्थ पीढ़ी यानी फोर्थ जनरेशन, फोर्थ जनरेशन की भाषाओं में टेक्सचुअल इंटरफेस के साथ साथ ग्राफिकल इंटरफेस भी होता है। अब आपको समझना है टेक्सचुअल और ग्राफिकल क्या होता है। ये देखिए, ये जो सामने आपको दिख रहा है ये टेक्सचुअल है। टेक्सचुअल मतलब जो टेक्स्ट से बना है, टेक्स्ट मतलब जो अपन टाइप करते हैं ना बच्चों, उसे टेक्सचुअल कहते हैं। और इंटरफेस मतलब क्या होता है, जो आपको दिख पा रहा है। सिमिलरली ग्राफिकल इंटरफेस क्या होता है? ग्राफिकल इंटरफेस मतलब ये होता है आपको जो स्क्रीन दिखती है, अट्रैक्टिव स्क्रीन, उसे बोलते हैं ग्राफिकल इंटरफेस। ग्राफिकल इंटरफेस मतलब ये हो गया कि आपको कितना अच्छी हाई डेफिनेशन में स्क्रीन दिख रही है। अब जैसे मैं आपको दिखाता हूं मिनिमाइज करके, ये देखिए, ये पीछे विंडो की स्क्रीन दिख रही है, ये बिल्कुल शानदार दिख रही है। यहाँ पे देखो रोशनी कम है, फिर यहाँ पे ऊपर अच्छी जा रही है, फिर यहाँ पेड़ पौधे भी दिख रहे हैं छोटे छोटे। तो ये विंडोज ने अपनी डिजाइन बनाई हुई है, ठीक है। और ये जो डिजाइन है ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कहलाती है, ठीक। अब ये तो मैंने आपको सिंपल सा दिखा दिया ताकि आपको हाथों समझ में भी आ जाए। और अब दूसरा जो है, तीसरा पॉइंट, प्रोग्रामरों के लिए चतुर्थ पीढ़ी की भाषाओं में विकल्प उपलब्ध रहते हैं क्योंकि इसकी संख्या काफी बड़ी है। जो प्रोग्रामर वो होते हैं बच्चों जो सॉफ्टवेयर बनाते हैं, यानी जो इंजीनियर आप देखते हो ना, आपके इंजीनियर, कंप्यूटर इंजीनियर आपके जो फ्रेंड होते हैं, वो प्रोग्रामर ही कहलाते हैं अगर उनको प्रोग्रामिंग आ जाती है तो। और इसमें इतनी ज्यादा भाषाएं हैं जैसे C, C plus plus, Java, Racket, Julia, बहुत सारी लैंग्वेज है, पाइथन, तो इतनी ज्यादा है कि उसमें ही लोग बाग लगे रहते हैं, बिजी रहते हैं और सबसे ज्यादा सॉफ्टवेयर भी उसमें बनते हैं। नेक्स्ट है, फोर्थ जनरेशन की भाषाओं में प्रोग्रामिंग कम स्थान लेती है, क्योंकि इस पीढ़ी की भाषा में एक पंक्ति पूर्ववर्ती पीढ़ी भाषाओं की कई पंक्तियों के समान होती है। ठीक है, यानी कि फोर्थ जनरेशन की जो लैंग्वेज होती है वो पुरानी जो लैंग्वेजेस होती हैं 1970 1980 के जमाने की, उन्हीं का एडवांस रूप होता है, उसको मॉडिफाई करके इसमें यूज किया जाता है। आखिरी पॉइंट है, फोर्थ जनरेशन की भाषाओं में उपलब्धता कठिन नहीं है, ये आसानी से आपको मिल जाती है। यानी कि आप इसे बोल दीजिए एक भाषा में ओपन सोर्स, मैं देखो यहाँ पे लिख देता हूं आपके लिए, इसे बोलते हैं ओपन सोर्स। अब ओपन सोर्स क्या होता है बच्चों, इसको समझना इस भाषा को। ओपन सोर्स का मतलब होता है कि ऐसा प्रोडक्ट जो कंप्यूटर में इजी मिल जाए, आसानी से मिल जाए, उसे कहते हैं ओपन सोर्स। इसके लिए क्या होता है, आपने ट्रस्ट नाम सुना होगा, ट्रस्ट, मंदिर के लिए ट्रस्ट बने होते हैं, कुछ बड़े-बड़े कामों के लिए ट्रस्ट बने होते हैं। तो एक ऑर्गेनाइजेशन होती है, या तो ट्रस्ट बोल दीजिए या ऑर्गेनाइजेशन बोल दीजिए। ऐसे लोग होते हैं जो दुनिया के लिए फ्री में काम करना चाहते हैं, उनके लिए नए-नए टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं। तो वो क्या करते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इंटरनेट में अपना प्रोडक्ट चढ़ा देते हैं। जैसे कि आपने उबंटू का नाम सुना होगा, आप अपन यूनिवर्सिटी में उबंटू अपन ने डाल रखे हैं, वो ओपन सोर्स है। यूनिक्स है, वो ओपन सोर्स है। यानी जो चीज आपको फ्री में मिल रही है ना, वो सब ओपन सोर्स है। और एक टर्म और होता है फ्रीवेयर, इसे आप लोग नेट पे पता करना ये क्या होता है। ठीक है, मैं यहां पे लिख रहा हूं फ्रीवेयर। ठीक है, तो कुल मिला के क्या हो गया, फ्रीवेयर और ओपन सोर्स में क्या डिफरेंस है, ये परीक्षा में आ सकता है। तो ये आप लोग पता करना और फिर हम इसके आगे बात करेंगे। फिर अब इसकी हानि क्या है, हानि भी देख लीजिए। लास्ट पॉइंट, चतुर्थ पीढ़ी की भाषाएं उच्च कॉन्फ़िगरेशन के कंप्यूटर पर ही संचालित होती हैं। उच्च कॉन्फ़िगरेशन मतलब क्या हो गया, आपको मिनिमम चार जीबी, छह जीबी, आठ जीबी के ही रैम चाहिए होती है। फिर क्या होता है, इस पीढ़ी की भाषाओं के लिए विशेषज्ञता की कम आवश्यकता होती है। इसका अर्थ है कि इसमें प्रोग्रामिंग आसान होने के कारण नौ सीखे भी सॉफ्टवेयर विकसित करने में सक्षम हो पाते हैं। परिणाम स्वरूप विशेषज्ञों का महत्व कम हो जाता है। अब बच्चों 1970-1960 की बात करें ना, 1970-1960 की बात या 1980 या 90 की बात, उस टाइम पे क्या होता था, डोस के रूप में होता था सारा काम। मैंने डोस के वीडियो बना रखे हैं, आप लोग देख लेना। उसके अंदर सिर्फ कमांड यूज होती थी और उन कमांड को हर कोई यूज नहीं कर सकता था। उसके अंदर माउस भी यूज नहीं होता था। देखो मैं माउस यूज कर रहा हूं, यानी कि जब आप माउस और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस अच्छा हो गया ना, इसका मतलब इसे बोलते हैं हम लोग कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कैसा हो गया, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया है यूजर फ्रेंडली। यानी कि जब आप लोग किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम, जैसे आपका एंड्रॉयड हो गया, विंडोज हो गई, उसको आसानी से यूज कर पा रहे हो तो उसे बोलते हैं यूजर फ्रेंडली। इसके लिए आपको कोई विशेषज्ञता या एक्सपर्टीज होने की जरूरत नहीं है। विशेषज्ञता तो कंप्यूटर इंजीनियर के पास होती है। क्यों? क्योंकि वो साल भर, चारों साल तक सिर्फ इसी को पढ़ते हैं, कंप्यूटर को। वो डोस भी जानते हैं, वो लैंग्वेज भी जानते हैं, तो इसलिए उनको एक्सपर्टीज बोलते हैं। तो जो लिनक्स आप देखते हो जिसमें सर्वर बने होते हैं, ये जिन बच्चों को नहीं पता मैं उनको बता दूं, दुनिया में जितने भी सर्वर है ना बेटा, इसमें बने हुए हैं लिनक्स और यूनिक्स में, ये ध्यान रखना।
जितने भी सर्वर हैं। अब आप बोलोगे सर ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों इसमें एक तो सबसे अच्छी बात होती है, इसमें वायरस नहीं लगता कभी भी, इसमें रिफ्रेश करने की भी जरूरत भी नहीं पड़ती, और इसके अंदर जब हैक भी नहीं किया जा सकता, इसे ये भी बता दूं, ये इसके फायदे हैं, इसलिए सारे सॉफ्टवेयर या जितने भी सर्वर हैं वो इसी में बने हैं। अब इस पीढ़ी की प्रोग्रामिंग भाषाओं की एक बड़ी श्रृंखला होती है जिससे यह निर्णय लेना, ले पाना कठिन हो जाता है कि किसका प्रयोग किया जाए और किसको छोड़ दिया जाए। ठीक है, इससे हमें ये, ये फायदा भी मिलता है। सो, जो मैंने आज ये टॉपिक पढ़ाया, आशा करता हूं मैं आपको समझ में आया होगा।